दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं सबसे सस्ता और portable computer speaker, जिसे आप कंप्यूटर और लैपटॉप में आसानी से यूज कर सकते हो और साथ ही आप मोबाइल के साथ कनेक्ट करके उसमें म्यूजिक का आनंद ले सकते हो। इसे बनाने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। बस एक चीज़ आपने मार्केट से लेनी है, वो है आपका एम्पलीफायर का बोर्ड, जो कि आपको बीस से तीस रुपये में आसानी से मिल जाएगा। तो अब इसे आपको बनाना सिखाऊंगा। उससे पहले आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ में चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों कंप्यूटर स्पीकर बनाने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपको घर पे ही आसानी से मिल जाएगी। सबसे पहला एक ख़राब ईयरफोन का आपको एक वायर चाहिए होगा। दूसरा है यू एस बी केबल, जो कि आपको किसी भी ख़राब चार्जर्स में आसानी से मिल जाएगी। और तीसरी चीज़ है आपका एक कोई सा भी एक उसको बनाने के लिए ढक्कन वगैरह आप ले सकते हैं, जिसमें हम एम्पलीफायर को फिट करेंगे। आप कोई भी बॉक्स ले सकते हैं, जैसा भी आपको सही लगे आप ले सकते हैं। और एक छोटा सा गत्ता मैंने ले लिया है इसके ऊपर कवर करने के लिए, और एक छोटी सी चीज़ है स्पीकर। अब यहाँ पर मेरे पास स्पीकर का साइज़ ये है, तो यहाँ पर मैंने इसी साइज़ के यहाँ पर बॉक्स लिया हुआ है। आपके पास स्पीकर बड़ा वाला है तो उससे बड़ा आप बॉक्स ले लीजिए। जैसा भी आपके पास स्पीकर हो उस साइज़ का आप बॉक्स ले लीजिए। फिलहाल यहाँ पर स्पीकर के साइज़ के हिसाब से मैंने यहाँ पर बॉक्स को लिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर जो मार्केट से आपने लेना है वो एम्पलीफायर बोर्ड है। इस एम्पलीफायर को चौरासी जीरो तीन एम्पलीफायर बोर्ड के नाम से भी जानते हैं। तो इसे आप बीस तीस रुपये में आसानी से ख़रीद सकते हैं। अब इसको बनाने की प्रोसेस हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ये गत्ता जो आप देख रहे हैं उसको यहाँ पर इस बॉक्स के बाहर के कवर के साइज़ का हम काटेंगे, और उससे पहले यहाँ पर हम एक यहाँ पर मार्क लगा लेते हैं गोल करके, और इस हिसाब से इसको काट के हम अलग कर लेंगे। तो यहाँ पर ये गोल करके हमने काटना है। उसके बाद यहाँ पर इसके अंदर भी एक और सर्कल हम बनाएंगे जो कि स्पीकर के साइज़ का रहेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर कट करके हमने अलग कर लेना है। आप गत्ता प्लास्टिक का भी ले सकते हैं या फिर आप पी वी सी वगैरह आप अपने हिसाब से ले लीजिए, जो कि आपको कंफर्टेबल लगे, जो कि आपको सूटेबल हो। और यहाँ पर इसको इस हिसाब से काट के आप स्पीकर को फिक्स करने वाला साइज़ इसका बना लीजिए। चलिए मैं इसको कट करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर मैंने गत्ते को कट करके कुछ ऐसा इसका शेप दे दिया है। बाकी यहाँ पर इस स्पीकर को हम फिट करके ऐसे करके फिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप अगर आपको लगता है यहाँ पर ग्लू वगैरह चिपकाना है तो हल्का सा आप ग्लू डालिए, ज़्यादा मत डालिए वरना पर्दे वगैरह में लग जाएगा। ग्लू से बेटर आपका जो है फेविबॉन्ड या फिर गम होगा। आपके पास अगर ग्लू गन है तो वो भी आप हल्का हल्का सा यहाँ पर लगा सकते हैं। अब यहाँ पर इसमें फिट करने के लिए साइज़ यहाँ पर परफेक्ट मैंने बना दिया है। तो यहाँ पर अब ऐसे करके हम फिट करेंगे। अब यहाँ पर आप कलर वलर लगा के इसको ब्लू करके बना सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। बाकी आपको मैं गाइड करूँगा कि इसका कनेक्शन कैसे करना है। सबसे पहले ऑडियो बोर्ड के आपको कनेक्शन समझा देता हूँ। ऑडियो बोर्ड के चारों तरफ आपको होल दिख रहे होंगे।
यहाँ पर ये ऑडियो बोर्ड पाँच वोल्ट से ऑपरेट होता है। इसमें अगर ज़्यादा देंगे तो ऐसी यहाँ पर ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर तीन से पाँच वोल्ट आप इसको दे सकते हैं। तो यहाँ पर पाँच वोल्ट के प्लस और माइनस की वायर यहाँ पर लगेगी, जो कि आपकी इस डाटा केबल के माध्यम से होते हुए आएगी। ये रेड वाली फाइव वोल्ट प्लस पे कनेक्ट होगी और माइनस पे यहाँ पर ब्लैक वाली। जो आपका सिग्नल इनपुट होगा या फिर कंप्यूटर से या फिर मोबाइल से, इस वायर के जो तीन वायर आपको दिख रही है इसमें इसमें भी आपको समझा दूंगा। तीन वायर जो दिख रही है यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। जो इनपुट होगी यहाँ पर, यहाँ पर लेफ्ट बीच का ग्राउंड है, ये है राइट का। दो चैनल का यहाँ पर दिया गया है, लेफ्ट और राइट, बीच का ग्राउंड का कॉमन का, लेफ्ट राइट का जो ग्राउंड रहेगा यहाँ पर कॉमन आ जाएगा। यहाँ पर मेरे पास एक स्पीकर है तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक लेफ्ट या फिर राइट का कोई सा भी जोड़ लूँगा, बस लेफ्ट और ग्राउंड यहाँ से जोड़ लूँगा। बाकी यहाँ पर आउटपुट लेने के लिए यहाँ पर दो चैनल के आउटपुट दिए हैं, तो यहाँ पर जो है आप एक चैनल का यहाँ से आउटपुट, एक चैनल का यहाँ से आउटपुट ले सकते हैं। तो मतलब दो स्पीकर यहाँ से आप आउटपुट ले सकते हैं। फिलहाल मेरे पास एक स्पीकर है तो यहाँ पर मैं इस साइड से आउटपुट ले लूँगा, चाहे इस साइड से किसी भी साइड से। तो आपने लेफ्ट का आउटपुट लेना है तो यहाँ पर इनपुट लेफ्ट का ही देंगे और आउटपुट आपको लेफ्ट से ही मिलेगा। बस इतना काम हमने इसमें करना है। अब सबसे पहले यहाँ पर जितनी भी वायर वगैरह दिख रही है इसको हम फिट करते हैं। उससे पहले यहाँ पर आपको एयरफोन की वायर के कनेक्शन आपको बता देता हूँ। अगर एयरफोन आप नोकिया के ले रहे हैं तो उसके कनेक्शन अलग होते हैं, या आप एंड्रॉयड या फिर स्टैंडर्ड ले रहे हैं तो उसके कनेक्शन अलग होते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस तरीके से आपको यहाँ पर किसी भी एयरफोन में आपको चार मिल जाएंगे। हाँ, तीन वाले भी होते हैं, ज़रूरी नहीं कि चार वाले हों। अगर आप मोबाइल के एयरफोन को यूज़ करें तो वहाँ पर चार होंगे। तो पहला वाला आपका लेफ्ट, दूसरा राइट का, तीसरा होता है ग्राउंड का और चौथा होता है आपका Mic का। Mic के कनेक्शन नहीं करने हमने, सिर्फ लेफ्ट राइट एंड ग्राउंड का करना है। इन तीनों का हमने कनेक्शन करना है। इन तीनों से जो वायर हमें यहाँ पर मिल रही है इसको छील के हम ऐसे अलग करेंगे तो तीन वायर जो भी मिलेंगी तो वहाँ पर उन वायर को ही हमने वहाँ पर कनेक्ट करना है। फिर से समझा दूँ, left right and ground, one two three, बस तीनों का ही हमने कनेक्शन करना है। Mic का यहाँ पर कनेक्शन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर Mic हमारा नहीं लगने वाला। अगर यही आपकी एयरफोन की लीड नोकिया की है तो नोकिया में कनेक्शन थोड़ा सा अलग होता है। ये होता है लेफ्ट, ये होता है राइट एंड ये होता है आपका ग्राउंड का। ये वाला नोकिया में ये वाला ग्राउंड का होता है। तो यहाँ पर नोकिया का न लेके आप स्टैंडर्ड का लीजिए, वहाँ पर आपको बेटर वहाँ पर समझ में अच्छी तरीके से आएगा। तो वैसे नोकिया का भी बता दिया मैंने, लेफ्ट राइट एंड ग्राउंड ये है नोकिया का होता है। अब यहाँ पर उस और ये वाला होता है Mic का, नोकिया में ये वाला होता है Mic का। तो उस वक्त आपने Mic वाली तार को उठाना पड़ेगा, जिस भी वायर से इस हिसाब से कंटिन्यूटी आए तो वहाँ से उठाना होगा। जैसे हम इसको चेक करेंगे, देखिए लेफ्ट कौन सी है राइट कौन सी है, ऐसे करके चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मल्टीमीटर में मैंने यहाँ पर कंटिन्यूटी को सेट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए इसके मैं पहले सबसे टॉप वाले में लगा लेता हूँ जो कि हमारा लेफ्ट है।
तो अब इन तीनों यहाँ से वायर निकली हुई है, चार निकली हो सकती है, यहाँ पर तीन ही वायर मैंने निकाली हुई है क्योंकि मुझे पता है ऑलरेडी, मैंने उसी हिसाब से यहाँ पर निकाली हुई है। फिर भी आपको वो समझाने के लिए मैंने यहाँ पर डेमो दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए सबसे टॉप वाली में लगा दिया और यहाँ पर जिस वायर में भी हमारा बीप मारता है तो समझ लीजिए वो हमारी लेफ्ट की है। हाँ, ये लेफ्ट की है, देखिए ये वाली लेफ्ट की है। अब दूसरे वाले में हम जोड़ेंगे और दूसरे वाले में देखेंगे कौन सी वायर हमारी बीप मार रही है, तो वहाँ पर वो हमारा राइट का। तो देखते हैं कौन सा वाला है। तो हाँ एक मिनट, यहाँ पर ये है, यहाँ पर एक मिनट हिल गया थोड़ा सा, ये है राइट का। तो लेफ्ट और राइट मिल गए और तीसरे वाले में देखते इस वायर में बीप मारेगा क्योंकि ग्राउंड का है। देखिए आसानी से हमने इसको पकड़ लिया। तो वन टू थ्री यहाँ पर देखिए, ये जो आपको एक बार फिर से दिखा दूँ, देखिए कलर कोड पे मत जाइए क्योंकि लोकल एयरफोन में कलर अलग होता है, इसलिए आप यहाँ पर इसी तरीके से चेक करेंगे, ठीक है। यह ग्राउंड का जो तांबे के कलर में है और नीला वाला आपका जो है लेफ्ट का और ग्रीन वाला आपका राइट का है। ऐसे आपने लेफ्ट राइट ग्राउंड फाइंड करना है। बस हमें पता चल गया कि ये दोनों लेफ्ट राइट के, ये ग्राउंड का। भाई यहाँ पर सिर्फ मैं लेफ्ट का ही दूंगा क्योंकि राइट का तो यहाँ पर हमने देना नहीं, क्योंकि स्पीकर एक ही जोड़ना है, तो यहाँ पर दे देंगे। वैसे आप दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब आती है इसके कनेक्शन की बारी। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक होल कर लूँगा जहाँ से हमारी वायर वगैरह घुस सके। तो होल करने के लिए वैसे मैंने एक सोल्डर आयरन को ही यहाँ पर घुसेड़ के होल कर लूँगा इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर एक होल हो गया है सिंपल तरीके से। अब यहाँ पर से हमने दोनों वायर निकालनी है, एक वायर ये वाली और एक वायर ये वाली, जो हमारी मेन फाइव वोल्ट जो इनपुट यहाँ से होगी। तो यहाँ से हमने सारी वायर फिट करके इसको फिक्स कर लेना है। तो ऐसे करके मैं इसको फिक्स करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ से मैंने देखिए दोनों वायर निकाल ली है, ये वाली हमारी लाइन इनपुट की है और ये वाली हमारी पावर इनपुट की है। अब यहाँ से देखिए जो पावर इनपुट की है इसकी प्लस और माइनस यहाँ पे हम बोर्ड पे कनेक्ट कर लेंगे, जहाँ पे फाइव वोल्ट और ग्राउंड यहाँ पर दिया गया है। ये यहाँ पर तो यहाँ पर प्लस में प्लस और माइनस में माइनस में इसको कनेक्ट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने प्लस और माइनस को यहाँ पर जोड़ लिया है फाइव वोल्ट पे। अब यहाँ पर हमने जो सिग्नल इनपुट देना है यहाँ पर जोड़ना है लेफ्ट ग्राउंड एंड राइट का। चलिए तीनों को जोड़ लेता हूँ, लेफ्ट ग्राउंड एंड राइट को जोड़ के आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली मैंने सारे कनेक्शन कर लिए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो हमारे एयरफोन की तीन वायर निकली थी, जो लेफ्ट राइट ग्राउंड की थी, वो लेफ्ट वाली यहाँ पे जुड़ गई है, राइट की इस तरफ और ग्राउंड के बीच में। बस इस चीज़ का आपने ध्यान देना है, लेफ्ट राइट ग्राउंड जो है आप सेम जोड़ लीजिए। बाकी यहाँ पर जो फाइव वोल्ट और नेगेटिव का था यहाँ पर जोड़ लिया है। जो स्पीकर की हमारी वायर लगेंगी वो यहाँ पर लग जाएंगी, भले राइट में जोड़ दें भले लेफ्ट में, क्योंकि यहाँ पर हमने दोनों कनेक्शन इनपुट के दे दिए हैं। अब चलिए स्पीकर जो जोड़ेंगे हम वायर हम लेफ्ट में ही जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर स्पीकर के वायर भी मैंने जोड़ लिए हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पर स्पीकर के पॉइंट में जोड़ ली है। अब यहाँ पर आप जो भी इसमें मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं कर सकते हैं।
फिलहाल यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा चीज़ और दूंगा जो कि एक एल ई डी इंडिकेटर है, जो कि मल्टी कलर में यहाँ पर जलते हुए हमें दिखेगी जब ये पावर ऑन होगा तब। यहाँ पर देखिए एक एल ई डी इंडिकेटर जो कि तीन वोल्ट से ऑपरेट होती है। इसमें यहाँ पर मैंने यहाँ पर वन के का रेजिस्टेंस लगा लिया है ताकि यहाँ पर ख़राब ना हो और हमेशा यह चलती रहेगी। अब यहाँ पर देखिए पॉजिटिव को पॉजिटिव और नेगेटिव को नेगेटिव में यहाँ पर जोड़ लेते हैं फाइव वोल्ट पे। यहाँ पर मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो फाइनली सारी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसको पैक करने से पहले एक बार इसमें जो भी टेस्टिंग वगैरह करनी है वो मैं कर लूँगा, उसके बाद आपको फाइनली पैक करके मैं दिखाता हूँ। चलिए इसको मैं जोड़ लेता हूँ मोबाइल चार्जर पे। तो यहाँ पर ये ऑन हो चुका है, आप देख सकते हैं एल ई डी कितनी अच्छी तरीके से ग्लो कर रही है। देखिए ये देखिएगा। अब एक मिनट लाइट थोड़ा डाउन कर लेता हूँ, अब दिखाई दे रहा होगा। अब इसको हम पैक करेंगे। एल ई डी को लगाने के लिए इस जगह पर मैंने होल कर रखा है, आप देख सकते हैं एक होल किया हुआ है। इसको फिट करेंगे और यहाँ पर इसको हम बोर्ड को बैठा देंगे। यहाँ पर एक छोटा सा मैं टेप वगैरह ऊपर से रख लूँगा या फिर एक आप कागज़ का गत्ता रख सकते हैं, टेप ही मैं लगा लेता हूँ। चलिए तो इस तरीके का टेप लेके मैं इसको ऐसे करके लपेट लेता हूँ। ये कहीं पे भी बॉडी पे वगैरह में ना लगे, बॉडी बोले तो इसकी बॉडी पे या फिर इसके यहाँ पर कहीं भी टच ना हो, इसलिए आपको सेफ्टी करना इसके साथ ज़रूरी है। अब यहाँ पर इसको फिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर ग्लू वगैरह लगा के मैं इसको फिक्स कर लेता हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैंने इसको फिक्स कर लिया है, देख सकते हैं आप बिल्कुल अच्छे से फिक्स हो चुका है। यहाँ पर एल ई डी लाइट है और यहाँ पर इसके वायर निकल रहे हैं, ये आपका सिग्नल इनपुट के लिए और यहाँ पर ये इसके पावर के लिए। तो दोस्तों फाइनली मैंने इसको यहाँ पर ऑन कर लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ इस, इसकी लाइट जो है पावर की जल चुकी है। तो इस तरीके से आपको अंधेरे में भी जलता हुआ दिखाई देगा। बाकी आप अगर यहाँ पर इसका कवर ट्रांसपेरेंट यूज़ करते हैं तो वो आपके लिए और भी बेटर ऑप्शन होगा। उससे ये बेनिफिट मिलेगा कि इसकी लाइट आप एक्स्ट्रा आप चारों तरफ देख सकते हैं। आप दो तीन और लाइट इंस्टॉल कर लीजिए, लेकिन आपको चार्जर जो है आपको दो एम्पियर तक यूज़ करना होगा, तब यहाँ पर आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा। बाकी लाइट वगैरह यूज़ करने से आपकी वोल्टेज थोड़ा सा ड्रॉप हो जाएगी। तो चलिए फिर अब इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। मैंने इसको मोबाइल पे जोड़ लिया है, अब इसमें एक सॉन्ग प्ले करके आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों आपने देख लिया होगा कि ये कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। साथ में यहाँ पर इतना अच्छा यहाँ पर बेस दे रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने बेस वाले स्पीकर का इस्तेमाल किया हुआ है। दोस्तों ये प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताना। अगर आप इस प्रोजेक्ट में ब्लूटूथ और बैटरी भी इसमें लगाना चाहते हो तो उसका भी कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं अगले प्रोजेक्ट में उसमें ब्लूटूथ और आपको बैटरी ऐड करना भी बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पर एक कंप्यूटर बेस में है, क्योंकि कंप्यूटर में आपका सिर्फ ये आपकी डाटा केबल और ये मोबाइल की ये लगती है, तो इस पर्पज़ से मैंने इसको यहाँ पर बनाया हुआ है। बाकी अगर आप कम से कम पचास कमेंट करते हैं तो मैं एक्स्ट्रा फीचर इसमें ऐड कर दूंगा। तो फिलहाल चलता हूँ और मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।